अस्सलाम आलेकुम आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो हमारा फ्राइड राइस के साथ कॉंबिनेशन है इस्प्रिंग चिकन इट्स टोटली अप टू यो आप अकेली बनाए या फ्राइड राइस के साथ अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजए लाइक कीजए शेयर कीजए और प्यारे-प्यारे कमेंट कीजए तो चले स्टार्ट करते हैं इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंटस दरकार होंगे वो note कर लीजे, ये है 4 tablespoon hot sauce, 6 tablespoon lemon juice, 1 tablespoon soya sauce, 4 tablespoon vinegar, 2 eggs चाहिए, 1 and a half teaspoon हमें salt चाहिए और 2 and a half teaspoon हमें red chili pepper चाहिए, और ये 1 cup हमको चाहिए मैदा, all purpose flour, ये इसको मैंने mix कर लिया है, paste को, ये हमारा thick और smooth paste बनेगा, इसमें हमें अपनी chicken को coat करना है, और ये आप note कर लीजे, कि ये रनी नहीं है और बहुत थिक नहीं है, क्योंकि अगर हम उसको फ्राय करेंगे, अगर बहुत साथ थिक होगा तो, वो निकल जाएगी coating, ये आप देख लीजे, ये हमारा अच्छा सा कोट हो गया है chicken की उपर, और काफी creamy सा paste होता है, अब हम इसक तो फ्राय कर लेते, इसके लिए तेल ना बहुत जादा गरम लीजेगा, और ना थंडा, दर्म्यानी आज के उपर तेल होना चाहिए, कि ये जाते ही पकना शिरोजा बना तेल एब्सॉर्ब कर लेगा, और बहुत crowded नहीं कीजेगा, जैसा कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ फ्राइंग के लिए, कि जब आप फ्राय कर रहे हों कोई चीज, तो उसको थोड़ा स्पेस से फ्राय किया किजे, बहुत crowded नहीं कर दिया किजे, उससे जो हमारा temperature है, आईल का, वो reduce हो जाता है, और जो भी चीज पकरे होती है, वो absorb कर लेती है, आईल को, एक वक्त में 5-6 प मिनट बार turn करेंगे, आईसके लोग देख लीजे, इस तरह से आएगे, यह हमारी बहुत हील अजीज, बहुत ही tempting, spring chicken ready है, बनाईए, खाईए, और मुझे अपनी राहे से जरूर आगा कीजिएगा, दौ में याद रखीगा लने के पान। रखीजप भीजेशब दौ मैं बार आगा का शवेशब, घू एक वोइए, प्राभणी रखीजएब, इस यह करेंगे, प्लास वोगत ही तूमस, आपा करेंगे, अद्वेशब, आए मैं